जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। एक समय था जब बॉलीवुड के बड़े सितारों की मूवी सिर्फ नाम से चल जाया करती थी। मतलब ऐसा कई बार होता था, मतलब जो सटायर भी आया करते थे, जो मीम्स आया करते थे, उन मीम्स में यही होता था कि भैया बॉलीवुड की पिक्चर देखने जाते हो तो ये उम्मीद क्यों करते हो कि दिमाग लेके जाना पड़ेगा। बॉलीवुड वाले तो बनाते ही ऐसी मूवी है हल्की फुल्की कि आपको दिमाग घर पे छोड़ के जाना पड़ेगा। मतलब सीधी सी बात यह होती थी कि इस मूवी में कंटेंट के नाम पे कुछ भी नहीं होता था। होता था तो क्या, बड़े से नाम वाले सितारे और मूवी का एक बढ़िया सा नाम। हाउसफुल हाउसफुल का फर्स्ट पार्ट जितना अच्छा था, उसके जो बाकी के पार्ट आए आप सभी जानते हैं क्या था। क्यों? क्योंकि उस मूवी का नाम चल चुका था तो उसकी फ्रेंचाइज इन लोगों ने बना मारी। जबकि बाहर के देशों में आप देखेंगे जब भी सीक्वल बनता है तो सीक्वल की कहानी कहीं ना कहीं उसके प्रीक्वल से जुड़ी हुई होती है, पर भारत में ऐसा नहीं होता। भारत में कहानी ही पूरी अलग कर देते हैं। भूल भुलैया में भी ऐसा ही देखने के लिए मिला था, लेकिन भूल भुलैया अपने आप में काफ़ी एंटरटेनिंग मूवी थी, हम कह सकते हैं। अब ऐसे में अगर हम बात करें बॉलीवुड के कुछ बड़े सितारों की जो कि कभी अपने नाम से मूवी चला दिया करते थे, आज की डेट में वो भी टिकट खिड़की पर दर्शकों के लिए तरसते नजर आ रहे हैं। इसका एक बड़ा कारण हम लोग ओटीटी भी मान सकते हैं, लेकिन ओटीटी से इन लोगों की कमाई उतनी हो नहीं पाएगी जितनी कि टिकट खिड़की पे दर्शकों के आने से होती है। जरा जान लेते हैं क्या हाल है बॉलीवुड के बड़े सितारों का और क्या स्टेटस चल रहा है अभी उनका उनके करियर में। बॉलीवुड की फिल्में इन दिनों बॉक्स ऑफिस पर कुछ खास कमाल दिखा नहीं पा रही हैं। हाल ही में रिलीज हुई ranbir Kapoor की फिल्म shamshera फ्लॉप साबित होती हुई नजर आ रही है। रणबीर के पहले ऐसे कई सुपरस्टार्स हैं जिनकी फिल्में अच्छी कमाई नहीं कर पाई हैं। इन स्टार्स को एक बड़ी हिट की खास ज़रूरत है जिससे बॉलीवुड में अपना कमबैक कर सकें। शुरुआत करते हैं Shahrukh खान के साथ। एक्टर की पिछली फिल्म जैसे हैरी मेट सेजल और जीरो बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप साबित हुई थी। वहीं Shahrukh अब तीन फिल्म पठान, डंकी और जवान में नजर आने वाले हैं। अगर उनकी ये फिल्में भी कुछ खास कमाल नहीं दिखा पाई तो एक्टर का बॉलीवुड में वापसी कर पाना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि इन तीन चार मूवीज़ के हिसाब से Shahrukh के ऊपर करीब 400 से 500 करोड़ रुपए लगे हुए हैं। वहीं अगर आमिर खान की बात करें तो 300 करोड़ में बनी Aamir Khan star Thugs of Hindustan box office पर केवल 335 करोड़ रुपए कमा पाई थी, जिसके बाद से उन पर एक हिट फिल्म देने का प्रेशर बना हुआ है। आमिर खान इन दिनों अपनी अपकमिंग फिल्म लाल सिंह चड्ढा को लेकर काफ़ी चर्चाएं बने हुए हैं और ये देखना दिलचस्प होगा कि उनकी ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट साबित होती है या नहीं। लेकिन अगर हम बज़ की बात करें जो सोशल मीडिया पर रहता है तो बज़ यही बता रहा है कि लाल सिंह चड्ढा भी कोई खास प्रदर्शन कर नहीं पाएगी। वहीं जब बात करते हैं अक्षय कुमार की, जो कि हिट फैक्ट्री के नाम से भी जाने जाते हैं और हिट मूवीज़ की गारंटी माने जाते हैं, क्योंकि इनके पास वो नब्ज़ है बॉलीवुड की जो किसी और एक्टर के पास नहीं है। मतलब ये पब्लिक की नब्ज़ को बहुत अच्छे से पहचानते हैं। अक्षय की पिछली दो फिल्में पृथ्वीराज और बच्चन पांडे बॉक्स ऑफिस पर औंधे मुंह गिरी हैं। इसके बाद से ही सबकी निगाहें एक्टर की आगामी फिल्म रक्षाबंधन पर टिकी हुई हैं। इस फिल्म का हिट होना अक्षय के लिए बेहद ज़रूरी है, क्योंकि उनकी फिल्में बॉक्स ऑफिस पर अब तक कुछ खास कमाल दिखा नहीं पा रही हैं। रक्षाबंधन के साथ एक सबसे बड़ी बात अच्छी ये है कि ये मूवी मतलब बहुत लो प्रोफाइल मूवी है, इसमें कोई बहुत ज़्यादा पैसा खर्च नहीं हुआ है और अगर ये मूवी 90 से 110 करोड़ रुपए भी कमा लेती है तो ये मूवी हिट मूवी की श्रेणी में आ जाएगी। इसीलिए इस मूवी के ऊपर प्रेशर कम है और इसीलिए इसको लाल सिंह चड्ढा के सामने उतारा भी गया है। वहीं बात करें नई जनरेशन के एक्टर्स में से रणवीर सिंह की, तो एक्टर की फिल्म जयेश भाई जोरदार और 83 दोनों ही बॉक्स ऑफिस पर कुछ खास कमाल दिखा नहीं पाए। 83 जिसमें कि बहुत ज़्यादा मच अवेटेड मूवीज़ में से एक थी, लेकिन कहीं ना कहीं कोविड के कारण उसका जो बस गया तो वो वापस लौट कर आया ही नहीं और उसका खामियाजा इनको बॉक्स ऑफिस पर उठाना पड़ा। वहीं जयेश भाई जोरदार यशराज फिल्म्स की एक बहु मच अवेटेड मूवी थी और वो फ्लॉप हो गई। वहीं उनकी अगर हम अपकमिंग फिल्म की बात करें तो वो उसका नाम है रॉकी और रानी की प्रेम कहानी, जो उनके करियर के लिए एक बड़ी मूवी साबित इसीलिए होने वाली है क्योंकि अगर ये हिट नहीं होती है तो इनके करियर के ऊपर भी कहीं ना कहीं एक फ्लॉप एक्टर का ठप्पा लग जाएगा। वहीं बात करें जॉन अब्राहम की, जो कि पिछले कुछ समय से सेल्फ मेड बन चुके हैं। जॉन की पिछली चार फिल्मों की अगर हम बात करें, पागलपंती, मुंबई सागा, सत्यमेव जयते टू और अटैक, बॉक्स ऑफिस पर छाप छोड़ने में नाकाम रही, बल्कि अटैक तो औंधे मुँह ही गिरी। अब वो अगली बार एक विलन रिटर्न में दिखाई देने वाले हैं और ये देखना दिलचस्प होगा कि इस फिल्म में वो कुछ कमाल कर पाते हैं या नहीं, क्योंकि जॉन अब्राहम भी उन एक्टर्स में शुमार होते हैं जो कि अपनी मूवीज़ को कई बार खुद ही प्रोड्यूस करते हैं। तो ऐसे में सत्यमेव जयते टू की भी अगर हम बात करें तो उस मूवी को भी काफ़ी ज़्यादा मतलब पब्लिक ने ट्रोल किया था, तो ऐसे में जॉन अब्राहम के ऊपर भी खासा प्रेशर है। अब देखना ये होगा कि आने वाले दिनों में ये जो बड़े बड़े एक्टर्स हैं जो कि अपने नाम से ही मूवी चला दिया करते थे, वो क्या आने वाले समय में अपना वही रुतबा कायम रख पाएंगे या फिर उनको भी कंटेंट को लेकर अपना दिमाग अब दौड़ाना पड़ेगा, क्योंकि पब्लिक का अब टेस्ट बदल चुका है, पब्लिक अब कंटेंट चाहती है, एक्टर नहीं। मेरी स्टूडियो फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।